नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और दोस्तों ये नौकरी निकली हुई है Indian Railway में। और दोस्तों अगर आपके पास आईटीआई है तो आपको ये नौकरी का फॉर्म जो है भरना ही चाहिए। अंतिम है इसका आठ अप्रैल। और चलिए मैं सीधा इसके ना जो पद हैं और शैक्षिक योग्यता है उसी को पहले बताऊंगा, उसके बाद बाकी में आऊँगा। तो देख लीजिए ये है पोस्ट वार पैरामीटर्स, मापदंड किस प्रकार से आपका शैक्षिक योग्यता होना चाहिए। देख लीजिए पहला है तकनीशियन ग्रेड वन सिग्नल। देखो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से भौतिकी, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर विज्ञान, सूचना प्रौद्योगिकी, इंस्ट्रूमेंटेशन में बीएससी या भौतिकी या उपरोक्त बुनियादी उपधाराओं या उपरोक्त सभी की बुनियादी धाराओं के संयोजन में तीन साल का डिप्लोमा इंजीनियरिंग या बुनियादी धाराओं में या उपरोक्त सभी बुनियादी धाराओं के संयोजन में इंजीनियरिंग की डिग्री। तकनीशियन ग्रेड थ्री देख लीजिए ब्लैक स्मिथ बोला जा रहा है, मेट्रिकुलेशन होना चाहिए। उसके साथ से देख लीजिए forger, heat treater, foundry man, pattern maker, moulder trades में क्या होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए। या दसवीं के साथ एमएसएलसी प्लस उपरोक्त बताए गए ट्रेड्स में कोर्स पूर्ण होना चाहिए अप्रेंटिस का, ठीक है। तकनीशियन ब्रिज में देख लीजिए मेट्रिकुलेशन अर्थात दसवीं पास और उसके साथ देख लीजिए एनसीबीटी या एससीवीटी के मान्यता प्राप्त संस्थान से fitter, fitter structural, welder trades में क्या होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए। या मेट्रिकुलेशन अर्थात दसवीं, उसके बाद S S L C S S L C plus उपरोक्त बताए गए ट्रेड्स में कोर्स पूर्ण होना चाहिए। मूल बात दोस्तों आईटीआई प्लस दसवीं और कुछ नहीं है। तकनीशियन ग्रेड थ्री, तो यहाँ पर देख लीजिए दसवीं, उसके बाद इन सभी किसी भी ट्रेड में क्या होना चाहिए आपके पास, आईटीआई होना चाहिए। तकनीशियन ग्रेड थ्री क्रेन चालक, यहाँ पर देख लीजिए मैकेनिक, सामग्री हैंडलिंग उपकरण सह operator, crane operator, operative locomotive, rail crane trades में क्या होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए। और एक तो दसवीं। तकनीशियन ग्रेड थ्री डीजल इलेक्ट्रिकल्स, तो यहाँ पर देख लीजिए electrician, mechanic, auto electrical, electronics, wireman, electronics mechanic, mechanic power electronics trades में क्या होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए और दसवीं। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए टोटल यहाँ पर अट्ठारह प्रकार के पद हैं और लगभग सभी में आईटीआई के साथ जो है दसवीं मांगा गया है, उसके साथ और कुछ नहीं है। तो दोस्तों अगर आपने आईटीआई किया हुआ है तो ये भर्ती आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें फॉर्म आप डालना मत भूलिएगा। और बिलासपुर में ही निकला हुआ है, ठीक है, मतलब कि जितनी जगह निकला हुआ है उसमें बिलासपुर भी इंक्लूड है। ये देख लीजिए सेंट्रल दो दो हज़ार चौबीस में भाग लेने वाले आरआरबी की वेबसाइट है, ठीक है। देख लीजिए अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, चेन्नई, चंडीगढ़, देख लीजिए बिलासपुर, बिलासपुर में भी निकला हुआ है। यहाँ पर आप क्लिक करके फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। और अगर आपसे फॉर्म फिल करते नहीं बन रहा है तो हम आपके लिए ये सुविधा जो है देते हैं एकदम न्यूनतम शुल्क पर, आप जो है हमसे संपर्क कर सकते हैं। चलिए बाकी जो चीज़ें हैं उसको भी एक नज़र में हम देख लेते हैं। तो देख लीजिए आठ अप्रैल इसका लास्ट डेट है, आज है दो अप्रैल। और इसका देख लीजिए प्रारंभिक वेतन ग्रेड वन है सिग्नल, उसका उनतीस हज़ार दो सौ और बाकी का है उन्नीस हज़ार नौ सौ, नौ हज़ार एक सौ चौवालीस टोटल पोस्ट है यहाँ पर। और एज लिमिट देख लीजिए एक जुलाई दो हज़ार चौबीस को तकनीशियन के लिए अठारह सौ छत्तीस वर्ष ग्रेड वे और तकनीशियन ग्रेड थ्री के लिए यहाँ पर अट्ठारह से तैंतीस वर्ष, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देख लीजिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है किसी प्रकार से अगर आपको कोई समस्या हो तो। मेडिकल फिटनेस के मानक जो है इस प्रकार से है, देख लीजिए ये मेडिकल फिटनेस मांगा गया है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, आयु सीमा तो यहाँ पर ऊपर ही बता दिए गए हैं, अठारह से छत्तीस वर्ष और अठारह से तैंतीस वर्ष। ग्रेड वन के लिए छत्तीस है और ग्रेड थ्री के लिए क्या है, तैंतीस है, और न्यूनतम तो अठारह वर्ष ही है। ये इस प्रकार से दोस्तों एज रिलैक्सेशन है जो जनरली होता ही है। ठीक उसी प्रकार से तकनीशियन ग्रेड थ्री के लिए ये जो है एज रिलैक्सेशन है, आप इसको देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एग्जाम फीस की बात करें तो देख लीजिए सभी उम्मीदवारों के लिए क्रम संख्या दो व नीचे उल्लेखित श्रेणियों को छोड़कर सीबीटी में उपस्थित होने पर पाँच सौ रुपये के इस शुल्क में चार सौ रुपये की राशि बैंक शुल्क काट कर वापस कर दी जाएगी। कहने का तात्पर्य, अगर आप परीक्षा में बैठे ना तो सौ रुपया ही कहना चाहिए लिया जाएगा, चार सौ रुपये जो है काट कर वापस कर दिया जाएगा। यहाँ पर भी वही चीज़ें यहाँ पर लागू की गई है, ठीक है। S C S T, एक सर्विस में महिला, ट्रांसजेंडर, अल्पसंख्यक या ई बी सी संबंधित है उम्मीदवारों के लिए सावधानी, ई बी सी का ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस के साथ भ्रमित नहीं होना है। दो सौ पचास रुपये का शुल्क सीबीटी में उपस्थित होने पर लागू बैंक शुल्कों की कटौती के साथ वापस कर दिया जाएगा। मतलब इसका शुल्क जो है जीरो रुपीस है और इसका कितना है, सौ रुपीस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आरक्षण का लाभ उठाने वाले देख लीजिए E W S, S C S T, O B C, N C L उम्मीदवारों को डीवी के दौरान, अर्थात जो है दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आवश्यक प्रमाण पत्र, मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। प्रमाण पत्र सक्षम अधिकारी द्वारा अनुलग्नक एक, एससी और एसटी उम्मीदवारों के लिए अनुलग्नक दो, ओबीसी, एनसीएल उम्मीदवारों के लिए अनुलग्नक तीन, ईडब्ल्यूएस उम्मीदवारों के लिए दिए गए प्रारूप में अनुसार जारी किए जाने होने चाहिए। ठीक लीजिए ना, आ, मूल रूप में उपस्थित करना पड़ेगा प्रमाण पत्र को, लेकिन डीवी के समय अभी इसकी जरूरत नहीं है। आगे है ओबीसी एनसीएल उम्मीदवारों के लिए जाति प्रमाण पत्र में विशेष रूप से उल्लेखित होना चाहिए कि यह भी प्रमाणित किया जाता है कि वह भारत सरकार कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग कार्यालय ज्ञापन संख्या इतना की अनुसूची के कॉलम तीन में उल्लेखित व्यक्तियों वर्गों से संबंधित नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो ये देख लीजिए भर्ती प्रक्रिया है, सीबीटी आधारित टेस्ट होगा, फिर डीवी होगा, फिर मेडिकल होगा और उसके बाद दोस्तों नियुक्ति होगी। कंप्यूटर आधारित जो परीक्षा है देख लीजिए इसमें ऋणात्मक मूल्यांकन है, वन थर्ड का ऋणात्मक मूल्यांकन किया जाएगा। कुल अवधि है नब्बे मिनट और कुल प्रश्न है सौ प्रश्न। ठीक है, तो दोस्तों और ये है इसका कहना चाहिए विषय सामान्य जागरूकता है, जनरल अवेयरनेस, सामान्य बुद्धि है, कंप्यूटर है, अंक शास्त्र है, बुनियादी विज्ञान और इंजीनियरिंग। कुल देख लीजिए सौ अंक का क्वेश्चन होना है, अवधि नब्बे मिनट का है। ठीक है, वेतन स्तर दो यानी तकनीशियन ग्रेड थ्री के पदों के लिए सीबीटी का पैटर्न और सिलेबस, तो ये भी देख लीजिए यहाँ पर सब दिया हुआ है। दोस्तों बाकी सब चीज़ आप जो है देख सकते हैं, मूल बात मैंने बता दी आप लोग को। ये बिलासपुर में भी निकला हुआ है, अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं या बाहर से भी हैं तो भी इसमें दोस्तों फॉर्म आपको सबमिट करना ही चाहिए। विज्ञापन मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ और ऐसे ही अपडेट आपको मिलते रहे इसके लिए please subscribe the channel, share the video. Thank you, धन्यवाद।